नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और लर्निंग वीडियो में। तो आज के वीडियो होने वाली है मंगलवार यानी कि tuesday के दिन किस तरह से Trading करना है, मार्केट का मोमेंटम किस तरह से चल रहा है, मार्केट अप साइड के ऊपर जा रहा है, डाउन साइड के ऊपर जा रहा है, मार्केट ऑल टाइम हाई बना रहा है, ऑल टाइम लाइफ हाई बना रहा है, मार्केट गैप अप खुलने वाला है या फिर गैप डाउन खुलने वाला है, सारा कुछ आज डिटेल में समझेंगे। और मंगलवार यानी कि tuesday के दिन किस तरह से यहाँ पर Trading करना है और किस तरह से यहाँ पर एनालाइज करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं वीडियो को शुरू करता हूँ और यहाँ पर मैं डेली टाइम फ्रेम पे आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि मार्केट किस तरह से मूवमेंट कर रहा है। डेली टाइम फ्रेम पे अगर आप देखोगे तो मार्केट इस तरह से आपको देखने को मिल रहा है कि मार्केट एक अप ट्रेंड में यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ से मार्केट अब ऊपर जा रहा है डेली टाइम फ्रेम पे, ठीक है। आप देखोगे तो मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है। बस इलेक्शन का ये जो टाइम है ना, इलेक्शन का इस टाइम को यहाँ पर आप निकाल दो, क्योंकि एक बड़ा मोमेंटम आने के बाद एक तेजी से सॉरी एक तेजी से गिरावट आने के बाद एक बड़ा मोमेंटम आ रहा है। बस यहाँ पर रिकवरी भी हो गई, बड़ा मोमेंटम भी आ गया, मार्केट यहाँ पर अभी हाई हाई के आसपास अभी चल रहा है। तो अभी आगे हमें किस तरह से ट्रेड करना है, किस तरह से एनालाइज करना है, यहाँ पर मैं अभी अभी के लिए आपको बता देता हूँ किस तरह से यहाँ पर आपको मंगलवार के दिन Trading करना है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको गिफ्ट nifty के बारे में बताने वाला हूँ कि गिफ्ट nifty किस तरह से यहाँ पर हमें दिखा रहा है कि मार्केट कल गैप अप खुल रहा है, 110 पॉइंट मार्केट कल गैप अप खुल रहा है, ठीक है। किसी ने भी यहाँ पर अगर पी ऑप्शन में बाय करके रखा है तो उन लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है आज के वीडियो, क्योंकि मार्केट गैप अप खुल रहा है दो सौ पॉइंट एक सौ दस पॉइंट के आसपास मार्केट गैप अप खुल रहा है। यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मार्केट किस तरह से गैप अप खुल रहा है, ठीक है। अगर आप यहाँ पर देखोगे गिफ्ट nifty पे तो यहाँ पर तेईस हज़ार पाँच सौ सैंसठ के आसपास अभी मार्केट गैप अप खुलने वाला है। एक सौ सोलह पॉइंट, सॉरी एक सौ दस बोला था, एक सौ सोलह पॉइंट यहाँ पर मार्केट गैप अप खुलने वाला है मंगलवार के दिन, क्योंकि मार्केट में एक अच्छा खासा यहाँ पर हमें मोमेंटम देखने को मिल रहा है, ठीक है। क्योंकि अगर आप देखोगे तेईस हज़ार पाँच सौ सैंसठ और अभी आप nifty फिफ्टी की बात करें तो तेईस हज़ार चार सौ पैंसठ के आसपास अभी बंद हो चुका है, यानी कि मार्केट सीधा सीधा यहाँ पर मैंने मार्क करके रखा है इस पॉइंट पर तेईस हज़ार पाँच सौ के आसपास यहाँ पर मार्केट खुलने वाला है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो तेईस हज़ार पाँच सौ पैंसठ के आसपास, ठीक है। किस तरह से Trading करना है कल के दिन, सॉरी मंगलवार के दिन, कल तो मार्केट ऑफ है, मंगलवार के दिन किस तरह से Trading करना है यहाँ पर मैं आपको एनालाइज कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बताना चाहता हूँ कि मार्केट नीचे से एक सपोर्ट ले रहा है एक ट्रेंड लाइन को, ठीक है। यहाँ पर जो मैंने ट्रेंड लाइन बनाई ना, ये daily time daily time frame पे एक ट्रेंड लाइन बनाई है और इसी पॉइंट पर मार्केट सपोर्ट लेकर यहाँ से ऊपर जा रहा है, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट रहेगी अपने लिए ये ट्रेंड लाइन। और नीचे के साइड में ये अपनी लाइन जो बनाई है ना, यहाँ पर तेईस हज़ार सौ के आसपास यहाँ पर मैंने लाइन बनाई है, ये सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, ठीक है। आगे मैं आपको बताता हूँ एक्सप्लेन करके, ठीक है। यहाँ पर मैं टाइम फ्रेम को थोड़ा रिड्यूस कर देता हूँ और यहाँ पर मैं आपको पंद्रह मिनट पे समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है।
अगर आप 15 मिनट पे देखोगे तो आपको मार्केट इस तरह से दिखा रहा है कि यहाँ पर जो मैंने लाइन बनाई ना डेली टाइम फ्रेम पे, बिल्कुल इसी लाइन पे मार्केट सपोर्ट ले रहा है। इसके अलावा मार्केट इसके नीचे बिल्कुल नहीं गया, आपको बिल्कुल देखने को मिल रहा होगा। यहाँ से मार्केट ऊपर गया, यहाँ पर हाई बनाया, ठीक है। यहाँ पर आपको क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर मार्केट ने यहाँ से एक हाई बनाया, ये वाला। यहाँ पर मार्केट ने हाई बनाने के बाद मार्केट यहाँ से नीचे आया, इसी लाइन पे यहाँ पर सपोर्ट लिया और जैसे यहाँ पर इस लाइन पे सपोर्ट लिया फिर मार्केट ने यहाँ पर एक हाई बनाया, ठीक है। यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर फिर से एक नीचे आया और फिर से यहाँ पर एक हाई बनाया, यहाँ पर देखो, ठीक है। पिछले वाले हाई को इसने ब्रेक कर दिया, नीचे सपोर्ट लेने के बाद इसने ब्रेक किया, ठीक है। नीचे मार्केट तो जा रहा है लेकिन इस ट्रेंड लाइन को सपोर्ट लेकर फिर एक हाई बनाया, फिर से मार्केट यहाँ पर नीचे आया और फिर यहाँ पर एक सपोर्ट लिया, ठीक है। यहाँ पर फिर से सपोर्ट लेने के बाद फिर एक हाई बनाया, ये वाला। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये वाला फिर से एक हाई बनाया, ठीक है। यानी कि मार्केट इस ये नीचे इस लाइन को सपोर्ट लेने के बाद एक नया हाई बना रहा है, ठीक है। अभी के टाइम पे, ठीक है, कल के दिन, कल के दिन भी मार्केट ने यहाँ पर एक हाई बनाया है। यहाँ पर अगर देखोगे तो यहाँ पर इसने हाई बनाया है और यहाँ पर हाई बनाने से पहले इस वाले हाई को ब्रेक करने से पहले इसने नीचे की तरफ इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पर इसने टच किया है, ठीक है। इस लाइन को यहाँ पर इसने टच करने के बाद एक नया हाई बनाया। लेकिन कल ऐसा क्या होने वाला है कि मार्केट कल गैप अप खुल रहा है और 100 पॉइंट के ऊपर मार्केट, सॉरी मंगलवार के दिन मार्केट 116 पॉइंट गैप अप खुल रहा है। इसने तो यहाँ पर लो को भी टच नहीं किया, ठीक है। मार्केट डायरेक्टली वन गो में ऊपर जा रहा है। तो इसके पीछे का सीधा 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 लॉजिक है कि मार्केट, ठीक है, मार्केट यहाँ पर आपको झांसा देगा, यानी कि मार्केट यहाँ पर आपको लालच देगा। हमेशा ध्यान में रखना, मार्केट हमेशा आपको दिखा रहा है कि मार्केट काफ़ी ज़्यादा बुलिश है, यहाँ से मार्केट नीचे गिर जाएगा, नीचे गिर जाएगा। लेकिन मार्केट को अगर नीचे गिरना है तो मार्केट काफ़ी तेज़ी से ऊपर जाएगा, काफ़ी सारे बायर्स को एंट्री दिलाएगा और जैसे मार्केट यहाँ से गिरेगा ना, काफ़ी तेज़ी से मार्केट गिर जाएगा, ठीक है। हमेशा ध्यान में रखना। सब लोगों को लग रहा था कि मार्केट अब यहाँ से ऊपर आया फिर यहाँ से गिर जाएगा, यहाँ से ऊपर आया यहाँ से मार्केट गिर जाएगा, यहाँ से गिर जाएगा, यहाँ से गिर जाएगा, लेकिन मार्केट ऑल टाइम हाई बना रहा है, मार्केट यहाँ से नीचे नहीं आ रहा है। तो अब लोगों को लगने लगा कि मार्केट अब यहाँ से नीचे नहीं लाए। साइकोलॉजी समझो, ठीक है, मार्केट की साइकोलॉजी समझो। अब लोगों को लगने लगा कि मार्केट अब यहाँ से नीचे नहीं गिरेगा, बिंदास होके सारे लोग आप बाय करेंगे, ठीक है। यहाँ पर मैं बाय और सेल रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ, बस जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बता रहा हूँ। सारे लोग यहाँ पर बाय करने की कोशिश करेंगे और मार्केट ने बिल्कुल गैप अप भी खुल रहा है, ठीक है। हाँ, मूवमेंट ये चेंज हो सकता है गिफ्ट nifty का। कल अगर कोई बैड न्यूज़ आ गई तो यहाँ पर मूवमेंट चेंज हो सकता है। यहाँ पर मैं पहले वार्न कर रहा हूँ कि यहाँ पर आज के दिन मार्केट बता रहा है कि कल मंगलवार को मार्केट गैप अप खुलने वाला है 116 पॉइंट, लेकिन कल अगर कोई बैड न्यूज़ आ गई, कोई ऐसी न्यूज़ आ गई जिसकी वजह से यहाँ पर मार्केट का मोमेंटम चेंज हो सकता है, तो ये गिफ्ट nifty भी यहाँ पर नीचे आ सकता है, ठीक है। गिफ्ट nifty की प्राइस भी यहाँ पर नीचे आ सकती है। ये बस बाय और सेलिंग की वजह से यहाँ पर हमें गैप अप दिखा रहा है। और अगर मार्केट गैप अप भी खुल रहा है तो हमेशा ध्यान में रखना, मार्केट ने बिल्कुल जो इम्पोर्टेंट यहाँ पर ऊपर की तरफ तो कोई भी एक रेजिस्टेंस नहीं है जिसे यहाँ पर इसे ब्रेक करने वाला है। यहाँ पर ऊपर की तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर इसके पास 23,600 के आसपास ये लेवल है, ठीक है, 23,600 के लेवल है। यहाँ तक अगर मार्केट आ गए 23,600 के लेवल को अगर इसने ब्रेक कर दिया तो मान सकते हो यहाँ से मार्केट अब ऊपर चला जाएगा, ठीक है। लेकिन मार्केट सीधा सीधा यहाँ पर 116 पॉइंट गैप अप खुल रहा है और जैसे ही यहाँ पर गैप अप खुलने के बाद मार्केट यहाँ से थोड़ा ऊपर जाने के बाद एक बड़ी सी गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। या फिर ऐसा हो सकता है जैसे मार्केट ने कल के दिन किया था कि यहाँ पर मार्केट गैप अप खुल रहा था, ठीक है। यहाँ पर भी अगर आप देखोगे यहाँ से लेकर यहाँ तक कि करीब मार्केट 60-70 पॉइंट के आसपास मार्केट गैप अप खुला था और मार्केट जैसे ही गैप अप खुला तो तेजी से यहाँ से नीचे आ गया, ठीक है, तेजी से यहाँ से नीचे आ गया और इसी लाइन का यहाँ पर सपोर्ट लिया था। परसों के दिन भी मार्केट यहाँ पर गैप अप खुल रहा था। यहाँ पर अगर आप देखोगे परसों के दिन भी यहाँ से लेकर यहाँ तक करीब 140 पॉइंट के आसपास मार्केट गैप अप खुला था। यहाँ पर 140 गैप अप खुलने के बाद मार्केट ऊपर गया, लेकिन ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया, काफ़ी तेजी से नीचे आ गया, ठीक है। मार्केट हमें ऊपर जाने की तो कोशिश कर रहा है, लेकिन सेलर काफ़ी तेज़ी से मार्केट को नीचे गिराने की कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है यहाँ पर मंगलवार के दिन भी इसी तरह से वो मार्केट गैप अप खुले और गैप अप खुलने के बाद तेज़ी से मार्केट यहाँ से नीचे आ जाए, ठीक है। इस तरह से मार्केट कर सकता है tuesday के दिन, ठीक है। आपको किस तरह से यहाँ पर ट्रेड करना है, मार्केट अगर मार्केट अगर ध्यान से सुनना, तेजी से नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है और इसने यहाँ पर कल के दिन कल के दिन यहाँ पर अगर मार्केट ने सपोर्ट लिया, ठीक है, ये वाला सबसे इम्पोर्टेंट रहेगा तेईस हज़ार पाँच सौ का, ठीक है, तेईस हज़ार पाँच सौ पे अगर मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट लिया और यहाँ से मार्केट ऊपर जाने लगा, तब आप यहाँ पर जा सकते हो कॉल साइड में, ठीक है। और अगर मार्केट ने इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक कर दिया तो सीधा सीधा मार्केट यहाँ तक आ जाएगा, इस लाइन के आसपास आ जाएगा। यहाँ तक आप यहाँ पर, यहाँ से आपको पी साइड में जाना है, यहाँ से आपको कॉल साइड में जाना है। हमेशा ध्यान में रखना, कॉल साइड में तभी जाना जब यहाँ पर कोई सपोर्ट ले और अच्छे से ग्रीन कैंडल बनाए, और पी साइड में जब इसे ब्रेक करे, प्रॉपरली इसे ब्रेक कर देना और मार्केट यहाँ तक आपको टारगेट दे सकता है। और यहाँ पर तीसरी कंडीशन भी बता देता हूँ कि मार्केट गैप अप खुलने के बाद थोड़ा नीचे आने के बाद अगर इसका ब्रेकआउट कर रहा है, इसका प्रॉपरली अगर ब्रेकआउट कर दिया, तब आप यहाँ पर बिल्कुल कॉल साइड की तरफ ही बने रहना, बिल्कुल पी साइड में नहीं जाना। इसका अगर ब्रेक कर दिया तो, इससे अगर ब्रेक कर दिया, जो मार्केट यहाँ जिस पॉइंट पर मार्केट गैप अप खुल रहा है, उस पॉइंट को मार्केट ने ब्रेक कर दिया, ब्रेक करने के बाद अच्छी खासी ग्रीन कैंडल बना रहा है, तब आप कॉल साइड की तरफ जा सकते हो, नहीं तो आप कॉल साइड में नहीं जाना, ठीक है। इस तरह से आपको tuesday के दिन आपको एनालाइज करके ट्रेड करना है, ठीक है। आई होप कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। कमेंट करके बताना, यहाँ पर मैं डेली एनालाइज का वीडियो अपलोड करूंगा। अगर आप कमेंट करोगे तो यहाँ पर मैं डेली वीडियो अपलोड करूंगा कि आपको कल के दिन किस तरह से यहाँ पर Trading करना है। प्रेडिक्शन वीडियो होगा, हर दिन यहाँ पर मैं प्रेडिक्शन वीडियो अपलोड करूँगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।